हेलो स्टूडेंट्स, सो आज हम बात करेंगे कि यह software engineering कैसे ख़त्म हो गया, कैसे यह ख़त्म हो रहा है और कैसे इसकी अपॉर्चुनिटीज बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। सो इसके बारे में आज अपन कंप्लीट के अंदर चर्चा करेंगे, ठीक है। अब बहुत सारे बच्चे सोच रहे होंगे software engineering तो हम करने की सोच रहे हैं, इसके अंदर तो लाखों करोड़ों में करोड़ों के अंदर प्लेसमेंट होता है आईआईटी खड़गपुर के अंदर, ठीक है। कंप्लीट के अंदर चर्चा करेंगे इसके बारे में। ओके, वीडियो को एंड तक जरूर देखना, ठीक है। ये वीडियो आपकी शायद आंखें खोल दे। ओके सो यार software engineer का काम क्या होता है? वेबसाइट डिजाइन करना और ऐप का डेवलपमेंट करना। ओके सो इसके अंदर क्या सिस्टम होता है, जैसे मेरी कोई कंपनी है, सो मैं किसी software engineer को हायर करता हूँ और उसको बोलता हूँ कि तुम्हें ये वेबसाइट बनानी है, इसके अंदर ये ये डालना है, ये ये डालना है। तो बेसिकली एक एक आदमी तो ये सब कुछ कर नहीं सकता, तो बस बहुत सारे आदमी लगाने पड़ेंगे जिसके फ्रंट एंड बैक एंड बहुत सारे लोग। ओके सो ऐसी बहुत सारी कंपनीज, ठीक है। आज से दस साल पहले की मैं बात कर रहा हूँ, ऐसा कुछ हो रहा था। ओके देन उसके थोड़े दिनों ही बाद में जो भी इंटेलिजेंट लोग थे उन्होंने एआई लगा दिया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। उसकी मदद से क्या हो गया कि उन दोनों को जो है वो फ्रंट एंड बैक एंड जो हम software engineer लगा रहे थे उनको ऑलमोस्ट लगाने की ज़रूरत ही नहीं थी। जो भी एआई सिस्टम था वो डायरेक्टली उसको कंट्रोल कर लेता था, यानी कि हमें इंजीनियर्स की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, राइट। देन सेकंड ऑप्शन आपको मैं समझाता हूँ। जैसे हम जोमेटो से कुछ भी आइटम परचेज करते हैं, ओके सो जोमेटो से जैसे आप पेमेंट करते हो तो वहाँ पे लिखा होता है पावर्ड बाय रेजर पे या फिर स्ट्राइप या फिर पेयू मनी, ऐसे बहुत सारे आपको ऑप्शन दिख रहे होंगे जो कि आपको पेमेंट प्रोसेस करते हैं। अब ये क्या सिस्टम है, जैसे एक तो जोमेटो है और ये रेजर पे का जो मैं नाम बता रहा हूँ ये एक पेमेंट गेटवे है जो कि इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है पेमेंट लेने के लिए। ओके सो जस्ट ये सिस्टम होता है कि जो है जोमेटो जो जाता है रेजर पे के पास और बोलता है कि भैया मेरा ये ये बिजनेस है, आप ऐसा करो मेरे को लोगों से पेमेंट ला के दो। तो रेजर पे बोलता है कि ठीक है आपको मेरे को कुछ पैसे देने होंगे और मैं ला दूंगा, ठीक है। तो अब इसके अंदर कैसे जॉब खा गई, जैसे एक ऑप्शन तो ये होता है कि आज से दस पंद्रह साल पहले की अगर मैं बात करूँ तो जो सारा का सारा प्रोसेस है वो हमें इंडिविजुअल करना पड़ता था, यानी कि जोमेटो है डायरेक्ट अपना पेमेंट गेटवे बनाता, ठीक है, उसके फ्रंट एंड बैक एंड बनाता, बैंक से कनेक्ट करता, बैंक को कॉल करता, जो भी सिस्टम था बैंक के अंदर एंट्री करता, देन सिक्योरिटी ओटीपी वगैरह डालता, कोई हैकिंग तो नहीं हो रही है, कोई ग्लिचिंग तो नहीं हो रही है, सारा सब कुछ चेक करने के बाद एक बैंक से दूसरे बैंक में सारे पैसे डाले जाते। उससे क्या है कि software Engineers की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत थी। तो आज से दस साल बाद में बहुत ही ज़्यादा software Engineers की ज़रूरत थी, लेकिन अभी बहुत कुछ बदल गया है। कैसे बदल गया है, कंप्लीट के अंदर चर्चा कर रहे हैं अभी। जैसे मेरी एक वेबसाइट है, ओके, मेरी बहुत सारी वेबसाइट है, मैं एक बिजनेसमैन हूँ, ठीक है, मेरी बहुत बड़ी टीम है। ओके, सो जैसे मेरी वेबसाइट में डेवलपमेंट करता हूँ, ओके, सो मेरे को कम से कम पाँच जो है इंजीनियर टेक जो है हायर करने पड़ते हैं, जो कि मेरे वेबसाइट को हैंडल करते हैं, उसका front end back end. Okay, so just मैंने क्या किया, उन किसी को भी हायर नहीं किया। ओके, सो इसके लिए भी जो अमेज़न जो है, अमेज़न वेब सर्विस देता है, जिसको हम बोलते हैं ए डब्ल्यू एस, यानी कि अमेज़न वेब सर्विस। वो क्या करता है, वो ऑलमोस्ट सारी की सारी बना के ही रखता है सारा का सारा सिस्टम। उसके अंदर जो है हमें एटलीस्ट कुछ भी नहीं करना पड़ता, डायरेक्ट ए डब्ल्यू एस से लेते हैं और अपना सारा सेटअप लगा के उसमें सही हो जाता है। हमारी इंडिया की नेटफ्लिक्स जो आपने सुना होगा, नेटफ्लिक्स जो है वो बहुत ही बड़ी कंपनी है, ठीक है। नेटफ्लिक्स, नेटफ्लिक्स जो है वो भी ए डब्ल्यू एस का यूज करती है। सो आप लोग समझ सकते हो कि सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स तो की जॉब जा रही है। आप लोग आप लोग सोच रहे होंगे कि जो ए डब्ल्यू एस है उसके अंदर जॉब ले लेंगे हम। ओके, जो ए आई सिस्टम है वो जो ए डब्ल्यू एस है उसको भी तो चाहिए ना, तो उसको ले लेंगे हम, वहाँ पे कर लेंगे। सो स्टूडेंट्स वहाँ पे भी जो है वो बहुत खतरनाक खतरनाक लोग होते हैं, ठीक है। आप लोग एक इंजीनियर्स हो, ठीक है, मैं एक फाउंडर हूँ, तो मैं फाउंडर की तरह सोचता हूँ। मेरा मेन मोटिव यही होता है कि कम से कम कॉस्ट आए। अब सो आपको जो है क्या जो अब मैं आपको बताता हूँ कि अमेज़न वेब सर्विस के अंदर मैक्सिमम कितने लोग काम कर रहे होंगे। मैक्सिमम आप मान लो एक लाख लोग काम कर रहे हैं, या फिर दो लाख मान लो, या फिर आप मैक्सिमम पाँच लाख भी अगर मान लो। और ज़्यादा से ज़्यादा अभी यही फोकस किया जा रहा है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाया जाए। अभी जस्ट जीपीटी इतने दिन थ्री पर काम कर रहा था, वो सक्सेसफुली लॉन्च हो गया। अभी जो है जीपीटी फाइव पे, जीपीटी फोर अभी वर्किंग पे चल रहा है, ठीक है। तो ये क्या सिस्टम होता है, इसके अंदर क्या होता है कि आजकल तो जो है ए आई ह्यूमन सेंसिंग भी हो गया है, यानी कि वो इंसानों की तरह सोच सकता है, काम कर सकता है, ठीक है। Just like all total feelings of just like humans. Okay, so just इतना सोच भी नहीं सकते थे आज से दस साल पहले, यानी कि हम तो ये भी नहीं सोच सकते थे आज से एटलीस्ट दो साल पहले कि किस प्रकार से कोविड आएगा और दो चार महीने के अंदर सब कुछ ऑनलाइन हो जाएगा और हमें ऑनलाइन क्लासें लेनी पड़ेगी। ये सोचना पॉसिबल नहीं था, लेकिन ये डायरेक्टली हो गया सिर्फ दो से चार महीनों के अंदर। ओके, वैसे ही इस प्रकार से हो रहा है ये। अभी अगर मैं आने वाले 2025 तक अगर मैं बात करूँ तो सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स की एटलीस्ट 96% जॉब्स खत्म हो जाएगी। जॉब्स बची है तो कुछ डिपार्टमेंट्स के अंदर। अब इस, इसके अंदर जो है सबसे सारा का सारा सिस्टम कंप्यूटराइज्ड हो रहा है। अगर मैं बात करूँ तो सन 2000 की या फिर 2005 की, तो उस समय मैकेनिकल इंजीनियरिंग का बहुत ज़्यादा क्रेज था, क्योंकि इंडस्ट्री के अंदर बहुत ही ज़्यादा मैकेनिकल इंजीनियर्स की हायरिंग थी, मतलब मैकेनिकल इंजीनियर्स चाहिए थे। लेकिन क्या हुआ कि ज़्यादा से ज़्यादा जैसे जैसे समय बढ़ता गया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बढ़ रहा है और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बढ़ने के कारण क्या हो रहा है कि जो हमारे जो कंपनियों में जो लोग काम करते थे, इंजीनियर काम कर रहे थे, उनकी अब ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि हमारे जो लोग कितने घंटे काम करते थे, मैक्सिमम छः घंटे, लेकिन अब वो छः घंटे नहीं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या फिर रोबोट्स जो है वो जो है मिनिमम चौबीस घंटे तक काम कर सकते हैं और जिससे उसकी एक्यूरेसी भी बहुत ज़्यादा है, कॉस्ट भी बहुत कम आ रही है। तो कंपनियाँ जो फाउंडर है, जो भी डिपार्टमेंट्स है, वो यही चाहते हैं कि कंपनी की कॉस्ट कम से कम आए और जो एक्यूरेसी ज़्यादा से ज़्यादा बचे और प्रॉफिट ज़्यादा से ज़्यादा आए। तो वहाँ पे जो है रोबोट्स का यूज किया जा रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज किया जा रहा है। अब आप लोगों को क्या करना चाहिए, आप लोगों को वो जस्ट स्किल्स पकड़नी चाहिए। जैसे मार्केट के अंदर क्या है ना कि अपडेट रखना चाहिए अपने आप को। जैसे अगर मेरी software engineering की जॉब चली गई तो मेरे को कुछ अदर आ रहा है, जैसे वीडियो एडिटिंग आ रही है, मेरे को एनिमेशन आ रहा है, मेरे को डिजाइनिंग आ रही है। ओके, अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इतना जल्दी से डिजाइनिंग नहीं कर सकता, ठीक है, तो वो एक स्कोप स्कोपेबल है, ठीक है। आप जस्ट आप क्या कर सकते हो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में कर सकते हो। अभी तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का क्रेज देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा है। ओके, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी थोड़े दिनों बाद में ख़त्म हो जाएगा। ओके, अभी जस्ट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ऐसा आ चुका है कि वो पाइथन है, कोड है, गिक्स है, जस्ट डायरेक्टली सिंप्लीफाई सट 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 इंसानों की तरह एकदम करेक्ट वर्किंग विथ डिजाइन कर देता है। ओके, सो समझ सकते हो software engineering तो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक रूप से बर्बाद हुई है। ऐसा नहीं है कि सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स की ज़रूरत नहीं है, ज़रूरत है लेकिन बहुत कम है, क्योंकि अब वेबसाइट तो हमें चाहिए नहीं। मैं software engineer को क्यों हायर करूंगा जब वर्डप्रेस मेरे को डायरेक्टली बोलता है कि मेरे पास बना बनाया पड़ा है, ले जा, ठीक है। अगर मेरे को अगर कोई शॉप खोलना है तो मैं डायरेक्टली जो है विक्स डॉट कॉम पे जाऊंगा या फिर शॉपिफाई पे जाके अपना स्टोर खोल लूँगा या फिर वर्डप्रेस पे डायरेक्टली बना लूँगा। इंस्टा जो है डायरेक्टली स्टोर खोल सकता हूँ वहाँ पे। ओके, और बहुत सारे प्लेटफॉर्म है, पे यू मनी पे डायरेक्ट अनअकैडमी के क्लास है। बहुत सारे लोग जो है स्टार्टअप स्टार्ट हो चुके हैं, कॉलेज वालों को, स्कूल वालों को ऐप बनाने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली बने बनाए ऐप दे रहे हैं, साइन अप करो डायरेक्टली डालो। software engineers की ज़रूरत ही नहीं है अभी, और ऑलमोस्ट क्रेज ख़त्म हो चुका है, जॉब्स बिल्कुल भी नहीं बची है। ओके, और जो भी स्टूडेंट्स है जस्ट लाइक सोच रहे हो software engineering करने का तो कोई फ़ायदा नहीं है। ओके, आप जस्ट अदर स्किल्स अपडेट करें, ठीक है। ऐसा नहीं है बिल्कुल अभी ख़त्म हो चुका है, बिल्कुल ख़त्म नहीं हुआ है, लेकिन हाँ एटलीस्ट 2025 तक तो ए, समझ सकते हो। जैसे अभी मैकेनिकल का हाल हो रहा है वैसे बुरी तरह बर्बाद हो जाएगा, तो आप अपना करियर बिल्कुल बर्बाद ना करें, ठीक है। और मैं जस्ट एज ए फाउंडर ये बता रहा हूँ, ठीक है। आपको जो यूट्यूब पर बताते हैं वो इंजीनियर लोग हैं सारे, ओके, और उनको नहीं पता होता कि जो फाउंडर है वो क्या डिसीजन लेते हैं, सीईओ है जो वो क्या डिसीजन लेता है। आपको एक सिंप्लिसिटी बता रहा हूँ, ठीक है। अगर आपको कोई अगर मैं किसी कंपनी के लिए काम कर रहा हूँ तो वो इसलिए मेरे को एक करोड़ पचास लाख पैसा नहीं देती कि मेरे पास ये ये स्किल है, वो इसलिए मेरे को एक करोड़ पचास लाख बीस लाख ऐसे पैसा देती है कि मैं कंपनी का कितना फ़ायदा करा रहा हूँ। आपने सुना होगा सुंदर पिचाई को कितने करोड़ों रुपए मिलते हैं, इसलिए नहीं मिलते कि उन्होंने आईआईटी खड़गपुर से डिग्री की है, इसलिए मिलते हैं कि वो कंपनी का कितना फ़ायदा करा रहे हैं। ओके, अब कंपनी का रोबोट फ़ायदा करा रहे हैं, ठीक है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस फ़ायदा करा रही है, तो भाई तुम्हें सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स को क्यों लगी बताइए मुझे कंपनी। ओके, मेरा किसी को हर्ट करना नहीं है, लेकिन मैं एक जो सच्चाई बता रहा हूँ ये रियलिटी है। ओके, आगे का आपका डिसीजन है कि आपको करना है कि नहीं करना है, और ऐसा नहीं कि सब कुछ खत्म हो गया है, जॉब्स भी अवेलेबल है लेकिन लिमिटेड अवेलेबल है। आर्टिफिशियल।